चींटी और कबूतर की कहानी। एक बार कड़कती गर्मियों में एक चींटी को बहुत प्यास लगी हुई थी। वो पानी की तलाश में एक नदी किनारे पहुँच गई। नदी में पानी पीने के लिए वो एक छोटी सी चट्टान पर चढ़ गई। वहाँ पर वो फिसल गई और फिसलते हुए नदी में जा गिरी। पानी का बहाव ज़्यादा तेज होने से वो नदी में बहने लगी। पास ही में एक पेड़ पर कबूतर बैठा हुआ था। उसने चींटी को नदी में गिरते हुए देख लिया। कबूतर ने जल्दी से एक पत्ता तोड़ा और नदी में चींटी के पास फेंक दिया और चींटी उस पर चढ़ गई। कुछ देर बाद चींटी किनारे लगी और वो पत्ते से उतरकर सूखी ज़मीन पर आ गई। उसने पेड़ की तरफ़ देख और कबूतर को धन्यवाद दिया। शाम को उसी दिन एक शिकारी जाल लेकर कबूतर को पकड़ने आया। कबूतर पेड़ पर आराम कर रहा था और उसको शिकारी के आने का कोई अंदाज़ा नहीं था। चींटी ने शिकारी को देख लिया और जल्दी से पास जाके उसके पाँव पर ज़ोर से काटा। चींटी के काटने पर शिकारी की चीख निकल गई और कबूतर जाग गया और उड़ गया। नैतिक शिक्षा, कर भला वो भला। अगर आप अच्छा करोगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा।